भाइयों और बहनों, हमें वर्तमान की स्थिति को बदलना भी है और भविष्य के संकटों का अभी से समाधान भी तलाशना है। इसलिए हमारी सरकार ने वाटर गवर्नेंस को अपनी नीतियां और निर्णयों में प्राथमिकता पर रखा है। बीते छह साल में इस दिशा में अनेक कदम उठाए गए हैं। प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना हो या हर खेत को पानी अभियान हो, पर ड्रॉप मोर क्रॉप इसका अभियान हो या नमामि गंगे मिशन, जल जीवन मिशन या अटल भूजल योजना, सभी पर तेजी से काम हो रहा है। साथियों, इन प्रयासों के बीच ये भी चिंता का विषय है कि हमारे देश में वर्षा का अधिकांश जल बर्बाद हो जाता है। भारत वर्षा जल का जितना बेहतर प्रबंधन करेगा, उतना ही ग्राउंड वाटर पर देश की निर्भरता कम होगी। और इसलिए क्याच द रेन जैसे अभियान चलाए जाने और सफल होने बहुत जरूरी है। इस बार JalShaktiAbhiyan में विशेष ये भी है कि इसमें शहरी और ग्रामीण क्षेत्र दोनों को शामिल किया जा रहा है। मानसून आने में अभी कुछ हफ्तों का समय है, इसलिए इसके लिए हमें अभी से पानी को बचाने की तैयारी जोरों पर करनी है। हमारी तैयारियों में कमी नहीं रहनी चाहिए। मानसून के आने से पहले ही टैंक्स की, तालाबों की सफाई हो, कुओं की सफाई हो, मिट्टी निकालना हो तो वो काम हो जाए, पानी संग्रह की उनकी क्षमता बढ़ाना है, वर्षा जल बहकर आने में उसके रास्ते में कहीं रुकावटें न हो तो उसको हटाना है। इस तरह के तमाम कार्यों के लिए हमें पूरी शक्ति लगानी है। और इसमें कोई बहुत बड़े इंजीनियरिंग की जरूरत नहीं है। कोई बहुत बड़े बड़े इंजीनियर आकर के कागज पर बहुत बड़ा डिजाइन बना दे उसके बाद कोई जरूरी नहीं है। गांव के लोगों को ये चीजें मालूम है, वो बड़ी आसानी से कर लेंगे, कोई कराने वाला चाहिए बस। और इसमें टेक्नोलॉजी का जितना ज्यादा से ज्यादा इस्तेमाल किया जाए उतना ही बेहतर होगा। मैं तो चाहूंगा अब मनरेगा का एक एक पैसा, एक एक पाई बारिश आने तक सिर्फ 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 इसी काम के लिए लगे।
पानी से संबंधित जो भी तैयारियां करनी है, मनरेगा का पैसा अब कहीं और नहीं जाना चाहिए। और मैं चाहूंगा इस कैंपेन को सफल बनाने में सभी देशवासियों का सहयोग आवश्यक है। आप सभी सरपंचगण, सभी डीएम, डीसी साथियों की भी बहुत बड़ी भूमिका है। मुझे बताया गया है कि आज इसके लिए विशेष ग्राम सभाएं भी आयोजित की गई हैं और जल शपथ भी दिलाई जा रही है। ये जल शपथ जन जन का संकल्प भी बनना चाहिए, जन जन का स्वभाव भी बनना चाहिए। जल को लेकर जब हमारी प्रकृति बदलेगी तो प्रकृति भी हमारा साथ देगी। हम हमने बहुत बार सुना है कि अगर सेना के लिए कहा जाता है, सेना के लिए कहा जाता है कि शांति के समय जो सेना जितना ज्यादा पसीना बहाती है, युद्ध के समय खून उतना कम बहता है। मुझे लगता है ये नियम पानी को भी लागू पड़ता है। अगर हम पानी बारिश के पहले अगर हम मेहनत करते हैं, योजना करते हैं, पानी बचाने का काम करते हैं, तो अकाल के कारण जो अरबों खरबों का नुकसान होता है और बाकी काम रुक जाते हैं, सामान्य मानवी को मुसीबत आती है, पशुओं को पलायन करना पड़ता है, ये सब ये सब बच जाएगा। इसलिए जैसे युद्ध में शांति के समय पसीना बहाना एक मंत्र है, वैसे ही जीवन बचाने के लिए वर्षा के पहले जितनी ज्यादा मेहनत करेंगे उतना उपकारक होगा।